नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, रामायण में रावण की पत्नी मंदोदरी तो अब सबको याद ही होगी। जी हाँ, वही मंदोदरी जिसने अपने पति रावण को कई बार अनैतिक कार्यों को करने से रोका था। कहा जाता है कि रावण की पत्नी मंदोदरी एक ज्ञानी स्त्री थी। वो इस युद्ध का परिणाम जानती थी, इसीलिए वो हमेशा से ही इस युद्ध के खिलाफ थी। दोस्तों, कहा यह भी जाता है कि मंदोदरी ने भगवान शंकर से ये वरदान मांगा था कि उसका पति इस धरती का सबसे विद्वान और शक्तिशाली हो। उस समय रावण ही एकमात्र ऐसा था जो धरती का सबसे विद्वान और शक्तिशाली पुरुष था। कहते हैं रावण मंदोदरी की सुंदरता पर इस कदर मोहित हुआ, उसकी कई रानियां होते हुए भी उसने मंदोदरी को वचन दिया कि केवल मंदोदरी उनकी प्रमुख रानी और लंका की महारानी होंगी। कथाओं में मंदोदरी दोस्तों एक पतिव्रता नारी के रूप में वर्णित की गई है। मंदोदरी के बारे में जो कथा मिलती है उसके अनुसार ये हेमा नाम की अप्सरा की बेटी थी। देवराज इंद्र की सभा में एक बार कश्यप ऋषि के पुत्र माया की नज़र हेमा पर गई और वो मोहित हो गया। माया ने हेमा के सामने विवाह का प्रस्ताव रखा। विवाह के पश्चात हेमा ने मायासुर की पुत्री को जन्म दिया जो मंदोदरी कहलाई। अप्सरा की बेटी होने के कारण मंदोदरी दोस्तों बहुत ही सुंदर और आकर्षक थी। एक अन्य हिंदू पुराणों में उल्लेखित एक कथा के अनुसार मधुरा नाम की एक अप्सरा हुआ करती थी जो भगवान शिव से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थी, इसीलिए एक बार वो उनसे मिलने कैलाश पर्वत पर पहुंच गई। उस वक्त कैलाश पर्वत पर दोस्तों भगवान शिव अकेले थे, माता पार्वती कहीं गई हुई थी। कथा के अनुसार भगवान शिव को कैलाश पर्वत पर अकेला पाकर अप्सरा मधुरा उन्हें लुभाने की कोशिश करने लगी। कुछ देर के बाद जब भी माता पार्वती कैलाश पर्वत पर आई तो उन्होंने अप्सरा के शरीर पर भस्म लगा हुआ पाया। माता पार्वती जिसे देखकर क्रोधित हो गई और क्रोध में आकर उन्होंने मधुरा को श्राप दे दिया कि तुम अगले 12 वर्ष तक मेंढकी के रूप में अपने जीवन को व्यतीत करोगी। माता पार्वती का श्राप और क्रोध देखकर मधुरा डर गई और हाथ जोड़कर उनसे माफी मांगने लगी। जिसके बाद माता पार्वती ने उनसे कहा कि सही समय आने पर तुम श्राप मुक्त हो जाओगी। और जैसे कि माता पार्वती ने श्राप दिया तब अप्सरा मधुरा तुरंत ही मेंढकी बन गई, जिसके बाद वो धरती लोक पर विचरण करने लगी। दोस्तों, मेंढकी रूपी मधुरा पृथ्वी लोक पर किसी तरह अपने दिन गुजार रही थी, लेकिन तभी एक दिन अचानक एक भयंकर सांप मेंढकी को खाने के लिए उसके पीछे पड़ गया। मेंढकी मधुरा अपनी जान बचाने के लिए भागने लगी और भागते भागते वो सप्त ऋषियों के आश्रम में पहुंच गई, जहां उन्होंने खीर बनाने के लिए खीर को बहुत बड़े लकड़ी के चूल्हे पर चढ़ाया हुआ था।
जब सांप ने मेंढकी मधुरा को दौड़ाया तब वो उछलकर उसी खीर के बर्तन पर बैठ गई। जब सांप उसके पीछे आया, वो उससे बचने के लिए बर्तन के एक छोर से दूसरे छोर पर उछल गई। दोस्तों, सांप भी उसके पीछे ही पड़ गया और दूसरे छोर पर जाने की कोशिश करने लगा, लेकिन दुर्भाग्य से वो फिसलकर खीर के बर्तन में गिर गया और खीर गर्म होने के कारण वो सांप वहीं पर मर गया। किंतु दोस्तों, अब मेंढकी बनी मधुरा को ये चिंता सताने लगी कि जब ऋषिगण यहाँ आएंगे और वो ये खीर खाएंगे तो जहरीले सांप की वजह से उनकी मृत्यु हो जाएगी और मधुरा ये हरगिज नहीं चाहती थी कि उसकी वजह से सप्त ऋषियों की जान जाए, इसीलिए वो वहीं बैठकर ऋषियों का इंतजार करने लगी। जैसे ही ऋषि वहां आए तो वो उनके सामने तुरंत खीर के बर्तन में कूद गई। अब ऋषियों ने मेंढकी को बर्तन में कूदते हुए देख लिया, इसीलिए उन्होंने सोचा कि अब तो ये खीर खाने योग्य नहीं है और उन्होंने खीर को वहीं पर फैला दिया। खीर फैलाने पर उन्होंने देखा कि इस बर्तन में तो मेंढकी के अलावा एक सांप भी मरा हुआ है। ये देखकर सभी ऋषि समझ गए कि मेंढकी ने हम सबकी जान बचाने के लिए अपने प्राणों का बलिदान दे दिया। मेंढकी की इस दरियादिली को देखकर सभी ऋषियों ने अपनी शक्ति से उस मेंढकी को जीवित कर दिया और उस कन्या का स्वरूप दे दिया, जिससे अब मधुरा मेंढकी से एक सुंदर कन्या बन गई। किंतु दोस्तों, लोक समाज के डर से ऋषियों ने इस कन्या को अपने साथ नहीं रखा। उन्होंने महर्षि कश्यप के पुत्र मायासुर को बुलाकर उस कन्या को सौंप दिया। मायासुर और उसकी पत्नी हेमा ने उस कन्या को पुत्री के रूप में गोद में ले लिया। उन्होंने मधुरा का नाम बदलकर मंदोदरी रख दिया। दोस्तों, अगर हम मंदोदरी के पिता मायासुर की बात करें तो उसे राक्षसों का विश्वकर्मा कहा जाता था। उसे ब्रह्मा जी के विशेष वरदान प्राप्त था, जिसकी वजह से वो कहीं भी सुंदर भवन, नगर का निर्माण कर सकता था। मायासुर ने ब्रह्मा से प्राप्त वरदान के प्रभाव से ही अपनी पत्नी हेमा के लिए मंडूर जैसे खूबसूरत नगर का निर्माण किया था, जो कि वर्तमान में जोधपुर का मंडोर है। दोस्तों, मायासुर ने मंदोदरी को रावण से मिलाया और बताया कि ये उनकी दिव्य कन्या है, हेमा अप्सरा इनकी माता है। रावण की नज़र जैसे ही मंदोदरी पर गई, वो मोहित हो गया और झट से विवाह का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया। रावण ने मंदोदरी को वचन दिया कि केवल मंदोदरी ही उनकी प्रमुख पत्नी और लंका की महारानी होंगी। मंदोदरी से विवाह के उपहार स्वरूप मायासुर ने रावण के लिए सोने की लंका का निर्माण किया। कहा जाता है कि राजस्थान के जोधपुर के मंडौर में मंदोदरी और रावण का विवाह हुआ था। राजस्थान के जोधपुर के मंडोर रेलवे स्टेशन के पास दोस्तों एक जगह है जिसके बारे में ये मान्यता है कि इसी स्थान पर रावण ने मंदोदरी के साथ 7 फेरे लिए थे। कुछ मान्यताओं के अनुसार भगवान शिव के वरदान के कारण मंदोदरी का विवाह रावण से हुआ था। मंदोदरी ने शिवलेश्वर नाथ मंदिर में भगवान शिव की आराधना की थी। ये मंदिर दोस्तों मेरठ के सदर इलाके में है। और दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि वो मंदोदरी थी जिसने अपने पति रावण के मनोरंजन के लिए शतरंज के खेल का प्रारंभ किया था। रावण से विवाह के बाद मंदोदरी को रावण से मेघनाद और अक्षय कुमार नामक 2 पुत्र हुए थे। श्री Ram द्वारा रावण के वध के पीछे मंदोदरी का भी हाथ था। कहा जाता है कि रावण की मृत्यु एक दिव्य बाण से हो सकती थी और उस दिव्य बाण के बारे में रावण ने सिर्फ मंदोदरी को ही बताया था। लेकिन दोस्तों, हनुमान जी ने बहुत चालाकी से अपनी बातों में फंसाकर मंदोदरी से इस बाण के बारे में जानकारी हासिल कर ली थी। कहते हैं कि मंदोदरी अपने पति द्वारा किए गए बुरे कार्यों से अच्छी तरह परिचित थी। वो रावण को हमेशा यही सलाह दिया करती थी कि बुराई के मार्ग को त्याग कर सत्य की शरण में आ जाए, लेकिन अपनी ताकत पर घमंड करने वाले रावण ने कभी भी मंदोदरी की बात को गंभीरता से नहीं लिया और दोस्तों, उसका परिणाम तो आप सभी जानते हैं। क्यों किया दोस्तों मंदोदरी ने विभीषण से विवाह? जब रावण ने Sita का हरण किया था तो उस वक्त मंदोदरी ने इसका विरोध किया और उसने रावण को मां Sita को पुनः Ram को सौंपने को कहा था, लेकिन रावण ने मंदोदरी की बात को अनसुना कर दिया। प्रचलित कथाओं के मुताबिक Ram रावण के युद्ध में विभीषण और मंदोदरी सहित कुछ गिने चुने लोगों को छोड़कर रावण के पूरे कुल का नाश हो गया था। रावण की मृत्यु की खबर जब मंदोदरी को मिली तो दोस्तों विलाप करते हुए युद्ध भूमि में वो पहुंच गई और इस हालत में रावण को देखकर तेज आवाज निकालकर रोने लगी। कहते हैं कि वहां युद्ध भूमि में मंदोदरी की नजर प्रभु श्री Ram से टकराई। मंदोदरी को इस तरह से विलाप करता देख प्रभु श्री Ram को भी अति दुख हुआ। लंका के सुखद भविष्य के लिए श्री Ram ने विभीषण को लंका का राजपाट सौंप दिया था और उन्होंने मंदोदरी के सामने विभीषण से विवाह करने का प्रस्ताव रखा था, लेकिन उस समय मंदोदरी ने उसका कोई उत्तर नहीं दिया, जिसके बाद प्रभु श्री Ram और अपनी पत्नी Sita भाई लक्ष्मण के साथ वापस अयोध्या लौट गए। वहीं दूसरी तरफ मंदोदरी ने रावण की मृत्यु के शोक में खुद को लंका के महल के कमरे में कैद कर लिया। बहुत दिनों तक इस कमरे में कैद रहने के बाद वो बाहर निकली और उसने विभीषण से विवाह कर लिया। लेकिन दोस्तों, कुछ विद्वान इस बात को सीधे तौर पर नकारते हैं। उनका मानना है कि इसका सच्चाई से कोई लेना देना नहीं। दरअसल इन विद्वानों के मुताबिक मंदोदरी पतिव्रता नारी थी, अपने पति के प्रति पूरी तरह से समर्पित। इतनी महान ज्ञानी पतिव्रता नारी ऐसा निर्णय नहीं ले सकती। दोस्तों, आपको क्या लगता है? अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। इसी के साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।